एक शोकोज नोटिस आया वो शोकोज नोटिस को जब हमने पोर्टल में देखा तो पोर्टल में था यह अब पोर्टल में जो इशू डेट लिखा वा तो 4 अप्रेल 2022 द्यूडेट ऑफ रिप्लाई 22 जनवरी 2024 यानि की दो साल और यह केस क्रेट किया गया था 22 दिसंबर 2023 को तो 22 दिसंबर 2023 दिन का समय दिया गया तो ओविसली 30 दिन का समय लेकिन यह क्रिएट कब किया गया चार अप्रेल 2022 जब हमने इसको देखा चार अप्रेल 2022 इतना लंबा गैप जो बीस मेने का था तो इसका जब दिन को वेरिफाई किया तो दिन इस तरह से आया इसमें लिखा वादर कम्यूकेशन और लेटर और यह किस के लिए और यह दिन किस पे चिपकाया हुआ है शोकाज नोटिस पे तो हमने इसको यह लिखा है कि पहला फैक्ट कि यह बीस मैंने बाद अप्लोड हुआ है दूसरा कि इस दिन इस बिंग जनरेटेट पर अधर कम्यूकेशन और लेटर और नोट फोर शोकाज नोटिस के लिए होता तो यहां नोटिस लिखा होता है और देफोर इस इन इन्वालिट दिन और लाइबल तो बिग्वैश आप लोग का उपिनियन तर जैसा हम स्टैंप पर करें के रखते हैं यह दिन जनरेट करके रखते हैं और किसी को भी चाहिए तो दूस करते हैं शाहिद है इस सॉलिड सॉट है इतनम पर्फेक्ट है तू दप उसको वार किया अपना येस तो आप लोग भी जब यह दिन को हमेशा वेरिफाइए कि वह पस गया इसमें इस चाहर अपरल दोजार बैस यह दिन का यहां वी चाहर अपरल दोजार बैस अगर आपके पास वह वीडियो होता है ना वह दिन भला सितरामन जीन है पॉपलिक स्पेकिंग में बोला था कि दिन नहीं होता है तो कुड़े में डाल दो उसको लेकिन सुप्रीम कोट ने कह और दियाना की दिन एक है तो यह एक हम लोग के लिए अच्छा नहीं है इंफिर भी वी हैप चैजनेंटीन अभी तो वह पेंडिंग ही है वह इस्टिन जुरूर से चाहिए आपको कही ना कहीं माले मेरिट आपके साथ नहीं है तो कम से कम टेकनिकल तो आपके साथ हो काहां आप सिंपल लिखे ने सीबी आइसी वेरिफाइट गूगल कीजिए आपको अपने आप आप निकाल देगा वो पुरानी वाली साइट है ना सर जो भी साइट है आप आप